नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit Verma आपके लिए लेकर आया हूँ अपनी कहानी Garam Gosht का दूसरा भाग। पाँच मिनट का सफ़र तय कर जुएद स्कूल पहुँचा। आज उसे बस्ते का भार अधिक लग रहा था, क्योंकि डर का भार भी तो उसके कंधों पर सवार था। स्कूल के दरवाजे पर पहुंचकर उसने स्वीकारा, जो होए सो होए, उसे कौन रोक सकेगा। दिमाग सुन, सन्नाटा टूटा तब जब कक्षा में मास्टर जी ने सभी छात्रों को गणित की कापी लाने को कहा। जुएद सक पकाया। उसे अपने प्रिय मित्र का आभास भी तब होया जब बगल में बैठे उसके मित्र अब्दुल ने उसके बाजू को स्पर्श किया। अब्दुल समझ गया था कि जुएद आज गृह कार्य ना कर पाने से डरा हुआ है। भला हो उस आपातकालीन घंटी की जो उसी समय सभी शिक्षकों को एक जरूरी बात पर प्रधानाचार्य जी के कक्ष में निमंत्रित कर रही थी। भला हुआ, पर थोड़े देर का, क्योंकि एक डेढ़ घंटे में पुनः प्रक्रिया चालू होगी। तू काम नहीं करके आया ना? अब्दुल ने जुएद से आशा के अनुरूप प्राप्त होने वाले उत्तर के लिए प्रश्न प्रस्तुत किया। हाँ। जुएद ने मदद भाव से हाँ करी। एक काम कर, तू जल्दी मास्टर जी आए इससे पहले मेरी कॉपी में से सारे सवाल नकल कर ले। अब्दुल से जो बन पड़ा उसने मित्र धर्म धर्म निभाया। जुएद को मानो इसी की आशा थी, वो टूट पड़ा। आज अब्दुल की ही मेहरबानी थी जो जुएद की कापी चेक हो गई। दोनों मित्र भोजन अवकाश के दौरान अपनी पसंदीदा जगह पेड़ का एक निचला कोना पकड़कर बैठ गए। अब्दुल आज क्या लाया था, जुएद की इस पर नज़र थी, पर जुएद क्या लाया इससे अब्दुल को तनिक भी देखने की अभिलाषा न थी। जुएद रोज की तरह मांस को आज भी किसी और रूप में ढाल के लाया होगा। जुएद भी कोई दिलचस्पी नहीं दिखाता था इस बात में कि उसका भोजन भी उसका मित्र खाए, पर हाँ, अब्दुल का आया दाल चावल रोटी सब्जी खाने में वो कोई शर्म ना करता था। दोनों मित्रों में एक ये भी मजाक और चिढ़ाने का विषय था। ठंडी ठंडी हवा अब्दुल को ठिठुरा रही थी। जुएद भी ठिठुर सकता था, पर कुछ हद तक ठिठुर रहा था, पर अब्दुल से कम। उसने ठंड से बचने का जो अस्त्र शस्त्र अपने पास रख रखा था, डब्बा उसके अब्बा शहर से 120 रुपये में लाए थे। खूबी थी, खाना रखा तो दो तीन घंटे तक उससे ज़्यादा भी खाने को गर्म रखता था वो डब्बा। कोरमा इसी वजह से गर्म था, बहुत गर्म।
ठंड ने तो जान ही ले ली थी। अब्दुल अपनी ठुठुराई मांसपेशियों को हाथों की रगड़ से गरमाता हुआ बोला, है तो ठंड बहुत ज़्यादा। अम्मी सुबह उठावे हैं तो लगे है कि अभी और सो लूँ। जुवेद ने साथ दिया। मेरे पिता मेरे लिए मेवे भी नहीं लाते। कहते हैं, दाल रोटी का ही जुगाड़ कर लूँ, वही बहुत है, इस टूटी टांग और फूटी किस्मत के साथ। अब्दुल ने मन का हाल कह सुनाया। तेरे अब्बू कुछ और क्यों ना कर लेते हैं? जुवेद ने राय दी। पिताजी कहते हैं, ये हमारे घर का रिवाज है कि घर का एक सदस्य अपनी इस संस्कृति को ज़िंदा रखने के लिए यही काम करता है और मेरे पिताजी इकलौते पुत्र थे। अब्दुल ने रटी रटाई बात दोहराई। पर मेरी अम्मी इस मामले में ठीक हैं। जुवेद भोरे चढ़ाता हुआ कुछ इतराया। मुझे ठंड से बचाने के लिए वो मुझे हफ़्ते में एक दो दिन छोड़कर प्रत्येक दिन कोरमा, बिरयानी, मुर्गा तरी, ना जाने क्या क्या बनाती हैं। कहती हैं, इससे हमारे शरीर को गर्मी मिलती है, ताकत आती है और सर्दी में इसे ठंड से बचाने के लिए खाना चाहिए, वरना ठंड लग जाती है। जुवेद ने भी महसूस कर अनुभव को कह सुनाया। जुवेद को प्यास लगी। वो उठकर पानी की टोटी की तरफ़ जाने लगा। अब्दुल को इस प्यास को देखकर भी जुवेद से ईर्ष्या हुई। एक वो है कि इस ठिठुराई ठंड में उसे प्यास नहीं लगती और एक जुवेद है जिसे प्यास इस कदर लगी कि वो उठकर खाने को अधूरा छोड़कर स्कूल की आगे बिल्डिंग की तरफ़ टोटी से पानी पीने गया है। भीड़ तो ना मिलेगी उसे। सभी बच्चे ठंड से सताए पानी से दूर ही होंगे और एक जुवेद। एकाएक उसकी नज़र जुवेद के कोरमा पर पड़ी। ये हमें ठंड से बचाते हैं, गर्मी मिलती है, ताकत आती है। दिमाग में जुवेद की कई बातें घूमने लगीं। मन चाहा कि वो भी एक निवाला खा के देखे कि आखिर कितनी सच्चाई है जुवेद के बोल बच्चन में। सर सर कर तेज हवा का झोंका अब्दुल का शरीर कुछ इस कदर हिला गया कि उसका हाथ कोरमे का निवाला उठा लाया और उसने उस निवाले को मुँह में दे दिया। गरम था वो निवाला। हलक से सफ़र तय करते वो अब्दुल का फेफड़ा, जिगर, आंत तपाता जा रहा था। राहत थी इस भोग में। आँखों से आँसू आने को हुए, पर वो भी बाहर ठंड को देखकर वहीं नमी बिखेर कर संतुष्ट हो गए। दूर खड़े जुवेद को ये देख कि उसका खाना बांटा जा रहा है, क्रोध तो शून्य मात्र भी ना था। शायद उसे अब्दुल की उसके प्रति ईर्ष्या की बात मालूम ना थी, या उसे खुशी थी कि आज उसका डब्बा घर खाली जाएगा।